गाइज आज के इस वीडियो में हम लोग एट्रीब्यूट के कुछ मेथड्स को देखेंगे देखेंगे कि किस तरह से एट्रीब्यूट को सेट किया जाता है, गेट किया जाता है और किस तरह से एट्रीब्यूट के कुछ मेथड्स काम करते हैं जो कि आप लोगों की लाइफ को ईजी बनाएंगे जब आप वेब प्रोग्रामिंग करेंगे JavaScript के through. Let's go to the computer screen और इन सारे मेथड्स को देखते हैं। Let's get started.
तो गाइस अब हम लोग बात करने वाले हैं कि किस तरह से आप लोग कुछ एट्रीब्यूट के मेथड्स को इस्तेमाल करके एट्रीब्यूट्स के साथ खेल सकते हो HTML के अंदर। इस बात का क्या मतलब है आप लोगों को समझाता हूँ। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, अपने Replit अकाउंट में आकर एक Repl बनाऊंगा और मैं सिंपली 42 अंडरस्कोर एट्रीब्यूट मेथड्स के नाम से Repl बनाऊंगा। तो मैं जो टेम्पलेट है उसको चूज़ कर लेता हूँ HTML, CSS, JavaScript और एट्रीब्यूट, not attribute, attribute, और यहाँ पर मैं अंडरस्कोर लिखकर मेथड्स लिखकर एक Repl बना लेता हूँ। और इसके अंदर हम लोग अब देखेंगे कि किस तरह से एट्रीब्यूट के मेथड्स के साथ खेला जाता है। ठीक है, मान लो मैं यहाँ पर एक डिव लगाता हूँ और उसके बाद मैं लिखता हूँ hey I am first container, और मान लो इसके अंदर आ, मैं एक आईडी लगाता हूँ और मैं आईडी इज़ इक्वल टू डाल देता हूँ इसमें फर्स्ट, और इसके बाद मैं इसमें क्या करूँ, आ, मैं सिंपली इसके अंदर एक एट्रीब्यूट दूंगा और मैं यहाँ पर बोलूँगा क्या एट्रीब्यूट दूँ यार इसमें, class is equal to hey, hey नाम की क्लास दे दी। देखो क्लास का नाम जो है वो मेरे ऊपर है, मैं कुछ भी दे सकता हूँ, मेरी मर्ज़ी। ठीक है, तो अब मैं क्या करूँगा, स्क्रिप्ट डॉट जे एस में जाऊँगा, एक बार खोलना है मुझे स्क्रिप्ट डॉट जे एस, थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ, ज़्यादा भी नहीं। हाँ, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर, आ, मैं कहूँगा कि मुझे इस वाले एलिमेंट की क्लास चाहिए। ठीक है, तो मैं सिंपली क्या करूँगा, मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ first dot get attribute, attribute, और यहाँ पर मैं क्लास बोल सकता हूँ। ठीक है, और मैं यहाँ पर सिंपली लिख दूंगा let a is equal to, और यहाँ पर मैं लिख दूंगा कंसोल डॉट लॉग ए। ठीक है, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। और मैं अगर अपना कंसोल खोलूँ तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि हे यहाँ पर लिख कर आ गया। ठीक है, तो इस तरह से मैं गेट एट्रीब्यूट जो है वो यूज़ कर सकता हूँ। तो मुझे सिंपली क्या करना है, गेट एट्रीब्यूट के अंदर एट्रीब्यूट का नाम डाल देना है और मुझे पता चल जाएगा कि उस एट्रीब्यूट की वैल्यू क्या है। ठीक है, अब हैज़ एट्रीब्यूट मेथड के बारे में देख लेते हैं, क्या इसमें एक एट्रीब्यूट सेट किया गया है। जैसे कि मान लो मुझे पता करना है कि क्या स्टाइल एट्रीब्यूट ए में सेट किया गया है, तो मैं सिंपली क्या करूँगा, मैं कहूँगा ए डॉट हैज़ एट्रीब्यूट। ठीक है, और मैं जैसे ही हैज़ एट्रीब्यूट करूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पर मान लो देखना चाहता हूँ कि क्या इसमें क्लास सेट की गई है, जो कि की गई है, जो कि ट्रू मुझे देना चाहिए जिसको, और फिर उसके बाद फॉल्स देना चाहिए। और ये कह रहा है a dot has attribute is not a function. ये कैसा मजाक है यार, ये कैसा मजाक है। तो यार ये यहाँ पर चल क्या रहा है, तो मुझे यहाँ पर फर्स्ट डॉट हैज़ एट्रीब्यूट लगाना था यार, ए डॉट नहीं, ठीक है। तो मैं रिलोड करूँगा तो सबसे पहले मुझे ट्रू देगा फिर फॉल्स देगा, क्योंकि जो यहाँ पर हमारा, अ, क्लास है वो एट्रीब्यूट है मेरे फर्स्ट एलिमेंट के अंदर और स्टाइल जो है वो नहीं है, ठीक है। तो ये बात आप लोग जो है यहाँ से देख सकते हो। तो has attribute method to check for existence of an attribute, get attribute is a method used to get the value of an attribute, ठीक है। अब सेट एट्रीब्यूट, मान लो मैं सेट करना चाहता हूँ, क्या सेट करना चाहता हूँ, मान लो मैं क्लास को सेट करना चाहता हूँ, ठीक है। आ, मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, H T M L attribute search करता हूँ, मेरे दिमाग में यार कोई एट्रीब्यूट आ नहीं रहा है, पता नहीं क्या चल रहा है यार, ठीक है। कोई attribute H ref, I D, height, width, alt, और भी कोई यार यहाँ पर हिडन, हिडन एट्रीब्यूट, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अगर मान लो आ, ये देखना चाहता हूँ, मान लो हिडन ट्रू करना चाहता हूँ मैं फर्स्ट पे, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा फर्स्ट डॉट सेट एट्रीब्यूट और यहाँ पर मैं लिखूँगा let us से क्लास नहीं, हिडन, और हिडन को मैं क्या कर दूँगा, हिडन को मैं कर दूँगा ट्रू, ठीक है, मान लो। और मैं इसको एज अ स्ट्रिंग सेट करूँगा और मैं इसको ऐसे रिलोड करूँगा। ये कह रहा है कि यार ब्रैकेट लगा लो, या ब्रैकेट तो लगाया मैंने, ये कैसा मजाक चल रहा है भाई, ठीक है। रिलोड करो और यहाँ पर देखो हिडन मैंने ट्रू कर दिया तो गायब हो गया एलिमेंट मेरा, ठीक है। तो मैं इस लाइन को कमेंट आउट कर दूंगा ताकि ये जो फर्स्ट है जो कि मेरा एलिमेंट विद आईडी फर्स्ट है, अब आप कंफ्यूज मत होना ये फर्स्ट क्यों मैंने as a variable directly use कर लिया। वैसे कायदे के हिसाब से तो मुझे ये करना चाहिए था, क्या करना चाहिए था, ये करना चाहिए था, गेट एलिमेंट बाय आईडी और फर्स्ट कुछ इस तरह से करना चाहिए था। मैं आलसी हूँ, मैंने किया नहीं, वो एक अलग बात है, आप लोग करना, ठीक है। मैंने भी कर दिया बाय the way, ठीक है, क्योंकि this is a good practice. आप डायरेक्टली आईडी के नाम से एक्सेस तो कर सकते हो लेकिन करना नहीं चाहिए आपको, ठीक है। तो ये चीज़ हमने देखी, तीन मेथड्स देखे अभी तक, सेट एट्रीब्यूट भी देख लिया हमने। आप कोई भी एट्रीब्यूट सेट कर सकते हो। मान लो कि मैं इसका क्लास एट्रीब्यूट सेट करना चाहता हूँ, मैं कहना चाहता हूँ कि इसमें क्लास एक तो ट्रू दे दो, एक दे दो सच, ये दो क्लासेस दे दो इसमें, ठीक है। सचिन ऑटो कंप्लीट कर दिया भाई लो, ठीक है। तो यहाँ पर देखो class is equal to true space Sachin आ गया, ठीक है। यानी कि दो क्लासेस में दे, मैंने दे दी इसमें, फर्स्ट वाले एलिमेंट में एक ट्रू दे दी, एक सचिन दे दी। स्पेस से आप लोग सेपरेट करके क्लासेस दे सकते हैं। जैसे आपने मान लो ट्रू स्पेस सचिन लिखा तो दोनों क्लासेस आ जाएंगी, ट्रू भी आ जाएगी सचिन भी आ जाएगी, ठीक है। I hope that's clear, ठीक है।
अब क्लासेस के साथ खेलने के लिए मैं आप लोग को और मेथड बताऊंगा। क्लास लिस्ट के मेथड्स होते हैं, ठीक है, वो सब हम देखेंगे अभी आने वाले वीडियोस में, ये भी कर सकते हो आप, ठीक है, ये बात आप लोग को पता होनी चाहिए। तो सेट एट्रीब्यूट हमने देखा, अब हम देखेंगे रिमूव एट्रीब्यूट कि रिमूव एट्रीब्यूट क्या करता है, ठीक है। रिमूव एट्रीब्यूट सिंपली क्या करता है कि एक एट्रीब्यूट को रिमूव करता है, एज सिंपल एज that. जैसे कि मैं अगर चाहता हूँ कि मैं क्लास को क्या कर दूँ, रिमूव कर दूँ, किसको रिमूव कर दूँ, क्लास को रिमूव कर दूँ, तो मैं सिंपली क्या चला दूंगा, रिमूव एट्रीब्यूट चला दूंगा, मैं रिमूव एट्रीब्यूट चला दूंगा और क्लास जो है वो ऐसे गायब हो गई। आपने देखा अभी क्लास गायब हो गई। इसमें, इसमें मैंने क्लास भी डाल रखी थी, बाय the way आपको दिखा दूं मैं, index dot H T M L के अंदर class is equal to hey डाली हुई थी, लेकिन वो गायब हो गई। क्यों गायब हो गई? क्योंकि मैंने रिमूव एट्रीब्यूट क्लास लिख दिया और JavaScript एग्जीक्यूट हो गई। जब मैं इसको रिलोड करूंगा आप देखना एक स्प्लिट सेकंड के लिए क्लास दिखाई देगी। देखना, देखो देखो,
चिल्ला क्यों आराम से बात करो, सुनाई देता है हमको।
देखा ना, देखा आपने, देखो देखो, देखा आपने, class is equal to hey लिख कर आया, फिर वो गायब हो गई। जैसे ही मेरी JavaScript एग्जीक्यूट हुई वो गायब हो गई, ठीक है। क्लास इज इक्वल टू जो लिखा हुआ था वो एट्रीब्यूट गायब हो गया, क्योंकि रिमूव एट्रीब्यूट जो है वो रिमूव कर देता है एट्रीब्यूट, ठीक है। चलो जी बढ़िया। अब एल एम डॉट एट्रीब्यूट्स अगर आप करोगे, जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर कुछ इस तरह काम करता हूँ, मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ कंसोल डॉट लॉग और मैं यहाँ पर लिखता हूँ first dot attributes dot class नहीं, फर्स्ट डॉट एट्रीब्यूट्स, और मैं इसको रिलोड करूँ तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर इसके सारे एट्रीब्यूट्स आ गए हैं, ठीक है। जैसे कि क्लास, उसी के साथ साथ आप देख सकते हो यहाँ पर एक आईडी आया, एक क्लास आया, ठीक है। आप इसकी क्लास और आईडी को डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। ये एक नेम्ड नोड मैप का इंस्टेंस है, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को समझ में आ गई ये चीज़ कि आप सारे एट्रीब्यूट्स को भी यहाँ पर लिख कर आ सकते हो, ठीक है। अब डेटा स्टार एट्रीब्यूट्स ये क्या होता है, चलो जी बताता हूँ इसकी कहानी भी आप लोगों को। देखो क्या होता है कि आप अपने कस्टम एट्रीब्यूट्स बना सकते हो, ठीक है। आप अपने कस्टम एट्रीब्यूट्स बना सकते हो, आपको कोई रोक टोक नहीं है। लेकिन मान लो मैंने एक एट्रीब्यूट बनाया, मान लो गेम नाम से, ठीक है, मेरी मर्जी मैंने बना दिया, game is equal to true कहीं पर दे दिया मैंने, और game is equal to true दूंगा तो मान लो वो मेरा एलिमेंट चमकने लगेगा, मैंने कुछ ऐसा किया, ठीक है। अब क्या होता है कि मान लो अभी तो गेम नाम का कोई एट्रीब्यूट नहीं है, मान लो फ्यूचर में गेम नाम का एक एट्रीब्यूट डाल देते हैं JavaScript वाले, JavaScript कमेटी जो एक्मा स्क्रिप्ट को मैनेज करती है वो एक डिसीजन लेती है, वो कहती है कि यार एक काम करते हैं, एक्मा स्क्रिप्ट स्टैंडर्ड में गेम नाम का एट्रीब्यूट इंट्रोड्यूस कर देते हैं। तो मेरी जो स्क्रिप्ट चल रही है इसमें मैंने अपना कस्टम एट्रीब्यूट बना रखा है गेम के नाम से, वो तो प्रॉब्लम क्रिएट कर देगी, क्योंकि game is equal to JavaScript ने अपने अंदर ऐड कर लिया कुछ, ठीक है। तो इससे बचने के लिए JavaScript की स्पेसिफिकेशन कहती है कि आप डेटा डैश करके अपना कस्टम एट्रीब्यूट बनाओ। जैसे मान लो मुझे गेम डालना है तो मैं डेटा डैश गेम के नाम से बनाऊँ अपना एट्रीब्यूट, और उसको मैं डेटा सेट के नाम से, एक डेटा सेट के नाम से प्रॉपर्टी मुझे मिल जाएगी और मैं उस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके ये सारे डेटा एट्रीब्यूट्स निकाल सकता हूँ। Let me explain, ठीक है। मैं क्या करूँगा यहाँ पर, मान लो मैं लिख दूंगा data game is equal to, मैं लिखूंगा data game is equal to Mario, ठीक है, मान लो, और मैं यहाँ पर लिखूंगा डेटा, मान लो प्लेयर इज इक्वल टू, मान लो मैं लिखूंगा हैरी। अब अगर मैं यहाँ पर स्क्रिप्ट डॉट जे एस के अंदर लिखूंगा, मैं इसको ज़रा कमेंट आउट कर देता हूँ, और भी कुछ लिखा है तो सब सारे कंसोल लॉग्स को कमेंट आउट कर देता हूँ। अब अगर मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ कंसोल डॉट लॉग और मैं यहाँ पर लिखता हूँ फर्स्ट डॉट और उसके बाद मुझे डेटा सेट लिखना है, सिंपल, ठीक है, डेटा सेट, और मुझे क्या मिलेगा, आपको भी देखकर मज़ा आ जाएगा। ये देखो मुझे यहाँ पर गेम मारियो प्लेयर हैरी मिल गया। यानी कि, यानी कि अगर मैं first dot data set dot game लिखूंगा तो मुझे मारियो मिल जाएगा, और अगर मैं first dot data set dot player लिखूंगा, प्लेयर की स्पेलिंग मुझे आती है, ये मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। देखा दोस्तों, मुझे प्लेयर की स्पेलिंग आती है। मैं इसको रिलोड करूंगा तो आप देखो मारियो और हैरी यहाँ पर प्रिंट हो गया। तो आप अपने कस्टम एट्रीब्यूट्स डेटा डैश करके ही ऐड करो हमेशा, कहीं ऐसा ना हो कि आपने, अब मान लो आपका नाम सचिन है, ठीक है, मान लो, अब आप कहोगे यार सचिन नाम का एट्रीब्यूट कहाँ डाल रहे हैं जावा, भाई कुछ नहीं पता, क्या मालूम, क्या मालूम फ्यूचर में क्या हो जाए और सचिन नाम का एक एट्रीब्यूट बन जाए JavaScript लैंग्वेज में, आपकी स्क्रिप्ट जो है वो फेल हो जाएगी। इसलिए डेटा डैश के नाम से दे रखा है ना आपको, इतनी प्यारी प्रॉपर्टी दे रखी है डेटा सेट नाम की, आप उसमें से सारे के सारे डेटा डैश वाले एट्रीब्यूट्स को ले सकते हो। अब डेटा डैश स्टार मैंने लिखा है, मतलब कुछ भी लिख सकते हो स्टार की जगह, आप डेटा हैरी लिख लो, डेटा गेम लिख लो, डेटा कैमरा लिख लो, डेटा माइक लिख लो, डेटा लैपटॉप लिख लो, डेटा कीबोर्ड लिख लो, जो मन चाहे लिख लो यार, ठीक है, जो मन चाहे लिख लो। If an element has an attribute named data1, it's available as data element dot dataset dot one. जैसे कि हमने बनाया गेम और प्लेयर, तो वो हमको, अ, first dot data set dot game के नाम से मिल गया। फर्स्ट क्या है? फर्स्ट मेरा एलिमेंट है, बाय the way आपको बता दूं मैं, ये है फर्स्ट, फर्स्ट ये वाला एलिमेंट है जिसको मैंने आईडी डालकर गेट एलिमेंट बाय आईडी करके लिया हुआ है। गेट एलिमेंट बाय आईडी हमेशा एक एलिमेंट लेता है, ठीक है, क्योंकि आईडी का मतलब होता है यूनिक आइडेंटिफायर। जैसे कि आपका क्लास में रोल नंबर होता था यूनिक, आप ही का है रोल नंबर, अगर वन डबल जीरो वन है आपका रोल नंबर है तो आप ही का है, किसी का और का नहीं होगा, ठीक है। उसी तरह से आईडी इसकी फर्स्ट है तो किसी और की नहीं होगी। अब अगर आप ID is equal to first इसकी भी डाल देते हो किसी और एलिमेंट की भी, तो देखो रूल्स तो ब्रेक कर ही सकते हो आप, लेकिन रूल के हिसाब से आपको सिर्फ एक आईडी देनी है। और जितने भी पेजेस होते हैं, जो भी सीरियस वेबसाइट्स इंटरनेट पर बनी हुई हैं, सब में एक एलिमेंट पर एक ही आईडी होगी और वो आईडी किसी दूसरे एलिमेंट में नहीं होगी, ठीक है। आई होप कि ये वीडियो हेल्पफुल रहा आप लोगों के लिए, आप लोग समझे काफ़ी चीज़ें, एट्रीब्यूट के मेथड्स देखे हमने, डेटा एट्रीब्यूट्स देखे। अगर Playlist एक्सेस नहीं करी अभी तक आपने तो उसको ज़रूर एक्सेस कर लेना, और नोट्स को भी आप सभी लोग ज़रूर एक्सेस कर लेना। यार बहुत मेहनत लग रही है नोट्स में, बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि यार जल्दी ला दो, जल्दी ला दो, जल्दी बना दो वीडियो जल्दी। तो यार बहुत सारे काम रहते हैं, उसके बाद ये सब मैं करता हूँ। तो थोड़ा सा मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि मुझे टाइम दो, मुझे मेरा टाइम लेने दोगे तो भी अच्छा कोर्स बनेगा, और मैं अपना टाइम लेके बनाता हूँ यार कोर्स। मैं अपना टाइम लेके कोर्स बनाऊँगा तभी अच्छा कोर्स बनेगा, ये मुझे भी मालूम है। तो मैं अपना टाइम लेके बना रहा हूँ course. I hope you understand. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.